ख़बर लखीमपुर्खीरी से है जहां लखीमपुर्खीरी के ब्लॉक रम्या बेहड के अंतरकत ग्रामसभा सुजानपुर के गाउं माखनपुर्वा में बनिकोशाला में शाम तीन बजे ही ताला पड़ जाता है और कर्मचारी अपने घर चले जाते हैं अन्ना जानवरों क चारा सही समय पर ना मिलने से कई जानवर मर रहे हैं जबकि शासन से प्रती जानवर प्रती माँ 900 रुपए आते हैं इस समय जानवरों की संख्या 200 हो गई है इसे साब से प्रती माँ 1,80,000 रुपए शासन की ओर से मिल रहे हैं फिर भी कोई कर्मचारी मौजूद नहीं रहत जानवर विना चारे के भूके मर जाएंगे फिट्टा जानवरों की है रख रखाओ कोई नहीं यहां कोई करंचारी दिख नहीं रहा है ताला पड़ा हुआ है गेट पे अब गाएं सब यह ऐसे जुम रही हैं जिस्टा ना यहां चारा की दिवस्ता है ना पेरा है आप देखिए इस जानवर ऐसे किसे में दुबले प और दो गाएं तो वो मर गई हैं आगे यह भी दिखाते हैं आपको यह देखिए गाएं की दिखा क्या है और यह गाएं जुद की देखिए क्या है और यह यह गाएं जो यह आपको चादल यो भी है इसमें गाएं मर गई है यहां कि दुद सा यहां शुत्ता नलोज़ों की हो रही है यह गाए देखो वी भी मरने के गगार से है यह गाय देख रहे हैं आप यहां कोई कर्मचाई नहीं है अब यह गाय परी हुई है देखिए इसका तेट फुल गया है लेकिर कोई यहां देखने वारा तो है नहीं यह बीमाल है देखिए यह इस्थित यहां गौसाला की बनी हुई है आगे यह जो बना हुआ है यह चुट्चा जानवन को बाधने का चारा देने के लिए बना हुआ है बाकी ग्राउंड पुला दखा जा रहा है आज देखें यहां कोई करंचारी महजूद नहीं है कि अइसे में खाली खाना पूर्ती होती है कागज के पनों पर जो लिकर खाई रहाता है कि इतनी संख्या गायों की है गायों को समझ से पाइग ना छारा ना इसी के आभाव के चलते यहां की जुम्मेदारी परधान की होती है जिरके अंडर में यह गुषारा बना हुआ है सिगरेटीर की भीमेदारी होती है कि देखपाल करे लेकिर यहां ना लखीम पुर्खीरी से संजे जैस्वाल की रिपोर्ट टीवीवन इंडिया नियूज झाल